कोरोना वायरस की दूसरी वेव से जूझ रहे भारत के कई शहरों और कस्बों से परेशान कर देने वाली खबरें आ रही हैं। भारत की मदद के लिए दुनिया के कई देश आए हैं और विदेशी मदद पहुंचनी शुरू हो चुकी है, मगर देश का हेल्थ सिस्टम चरमराता सा नजर आता है। लेकिन डॉक्टरों को चिंता इस बात की है कि अभी तो संक्रमण का पीक आना बाकी है। देश के अलग अलग हिस्सों में कैसे लोग अपनों के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं, देखिए बीबीसी संवाददाता देवीना गुप्ता की रिपोर्ट।
महाराष्ट्र के नागपुर शहर में रात भर जलती ये चिताएँ दिखाती हैं कि देश कैसे लोगों की जान बचाने में नाकाम साबित हो रहा है। कोरोना हॉटस्पॉट वाली जगहों में बिगड़ते हालात के कारण अस्पतालों में बेड, ऑक्सीजन और दवाओं की कमी हो गई है। भारत की राजधानी दिल्ली में सरकारी अस्पतालों की हालत भी खराब हो गई है। रोमिला कुमार यहाँ अपनी माँ के साथ आई थी। उन्हें ऑक्सीजन सपोर्ट पर रखा गया था, मगर बाकियों की तरह उन्हें भी एडमिट होने के लिए घंटों तक अस्पताल के बाहर इंतजार करना पड़ा।
Since since morning we are calling people trying for oxygen.
सुबह से ही हम लोगों को ऑक्सीजन और बाकी चीजों के लिए कॉल कर रहे हैं, लेकिन कोई कुछ नहीं बता पा रहा। कुछ समझ नहीं आ रहा है। जब से माँ बीमार है तब से घबराई हुई हूँ।
I have been panicked since so long.
भले ही सरकार मरीजों को भर्ती करने के लिए नए कोविड सेंटर बना रही है और ऑक्सीजन की सप्लाई ला रही है, लेकिन ये इंतजाम अस्पतालों में आ रहे बेतहाशा मरीजों के आगे कम पड़ रहे हैं। अभी ब्रिटेन और अमेरिका जैसे देशों ने जरूरी साजो सामान और ऑक्सीजन किट्स भेजी हैं, मगर अभी और मदद की जरूरत है। और तब तक शहर के हजारों बाशिंदों के लिए एक एक दिन बुरा सपना साबित हो रहा है।